तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं maximum and minimum number find करने की trick तो इससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर दें और उसके साथ ही बेल आइकन को फ्रेस कर दें तो चलिए सुरू करते हैं बीना किसी देर के तो दोस्तों इस वीडियो में हम तीन तरह के question discuss करेंगे जिसमें maximum और minimum number find out करना होगा तो पहले type question आप देख लीजिए यहाँ पे screen पे आपके सामने में लिग देता हूँ type first के question को पहले solve करेंगे तो यहाँ पे question है तो इसमें maximum और minimum number find out करना है तो इन numbers में maximum और आपको minimum number find out करना तो कैसे करेंगे आईए जानते हैं तो हम देखेंगे इनकी power जो भी power दी हुई है इसमें तो उनका हमें HCF यानी मुसा निकालना पड़ेगा महत्तम समापवर्त या HCF HCF आप जब निकालेंगे इन सभी numbers का 40, 60, 30 और 30 का तो यहाँ पे 10 जो है HCF आएगा ठीक है क्योंकि 10 ही ऐसा number है जो सभी संख्याओं को जो है divide कर दा रहा है एक साथ सबसे बड़ा number है यह 10 जो 40, 60, 30, 30 को एक साथ divide करतेगा समझ मैं है तो यहाँ पे HCF हो गया इसका 10 तो आपको HCF को कैसे लिखना है आएए देखते हैं तो यहाँ पे 10 अगर यहाँ पे करेंगे तो 10 चब के 40 तो दीबाव 4 के whole power 10 हो जाएगा इसी तरह से जो है 3 to the power 6 हो जाएगा यहाँ पे 2 to the power 10 5 to the power यहाँ पे क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा 10, 4 to the power 3, 2 to the power 10 ठीक है तो आप देखेंगे सभी जो नीचे जो है बेस जो है यह अंक अलग-अलग हो जाएगे उपर वाले जो power जो है सभी के equal होगे आप देख सकते हैं तो आसानी से अब जो है आप find out कर सकते हैं कौन से नंबर बड़े हैं कौन से नंबर चोटे हैं तो आप जो है इसको एक पर और साल कर लेंगे 2 दून 4 दून 16 हो जाएगा 16 to the power 10 तो यहाँ पे 3 to the power 6 करेंगे तो यहाँ पे 729 to the power हो जाएगा यहाँ पे 10 तो यहाँ पे जो है आप देखेंगे तो इसमें आप आसानी से find out कर सकते हैं कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर चोटा है तो सबसे छोटा नंबर जो मिनिमम नंबर होगा यहाँ पे मिनिमम नंबर क्या है यहाँ पे 2 to the power 40 यह वाला जो है 2 to the power 40 जो है सबसे ज्यादा मिनिममम नंबर है सबसे छोटा नंबर है ठीक है और मैक्सिमम आप देख रहा है यह दिख रहा है आपको मैक्सिमम नंबर 3 to the power 60 हो गया और मिनिममम नंबर हो गया 2 to the power 40 तो अगला question आपके सामने मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे 5 to the power 24,2 to the power 60,3 to the power 48 और 3 to the power 36 यहाँ पे आपको 24,6, 48 और 46 का जो है हाँ पे HCF निकालना पड़ेगा तो यहाँ पे आपको हाइस्ट कामन फैक्टर निकालना होगा पहले मैक्सिमम और मिनमम नंबर फाइंड आउट करने के लिए इसमें से आपको इन नंबर का जो है जो भी power है उनका जो है HCF निकालना पड़ेगा HCF अगर निकालेगे जो है आप तो यहाँ पे 12 आएगा क्योंकि 12 ही ऐसा नंबर है 12 दूनी 24, 12 पंचे साथ, 12 चोपे तारीस, बार दियां 36 जो है सभी को एक साथ डिवाइड कर दे रहा है तो आप जो है कामन भी ले सकते हैं इसमें कौन सा पावर में कामन है नंबर ऐसा ठ यहां पर आप 12 कामन लेंगे यहां से तो 12 होजाए है यहां क्या करना है आपको जो भी यह अंदर ब्रेकेट वाला इसको साल कर लेना है और आगे 35 पचे 25 तो दी पावर 12 हो जाएगा यहां पर 32 के पावर 12 ठीक है तिन तरी के 9,327 तो यहां पर जो है 81 हो जाएगा के पावर 12 उसी तरह से तिन तरी के 9,327 के पावर 12 आप देख सकते हैं सभी जो नंबर्स है उनकी जो घाते हमने इक्वल कर लिया इस तरह से ठीक है तो यहां पर इजली आप जो है आप फाइंड आउट कर पाएंगे कौन सा बड़ा नंबर है कौन सा छोटा नंबर तो आप डैरेक्टरी नंबर्स को देखिए जो भी बड़ा नंबर होगा वो जो है सबसे बड़ा है ठीक है मीनिमम नंबर हो जाएगा यहां पर मैक्समाम आपको कौन सा दिख रहा है यहां पर 81 तो 80 के पावर 12 जो है मैक्समाम है यानि इसको क्या लिखा था हमने तीन 3 to the power 48 को इतना लिखा था ठीक है तो यह वाला जो नंबर है सबसे बड़ा नंबर हो जाएगा ठीक है तो अगला कोशन है साओर नंबर लगी हुई आप देख रहे हैं तो मैंने पहले इस वीडियो में इसमें जो है जो भी पावरस है उनका HCF निकालना है तो HCF निकाली है तो यहां पर highest common factor की बात की जाए तो यहां पर 5 ही कामन ले सकते हैं सब में हाईस्ट कामन 505 ही ले सकते हैं इन सभी में से जो भी घात है उनका हमें HCF निकालने पर आ जाएगा है आपर 5 तो HCF आपको निकालना सीखना होगा या फिर इनमें डारेक्टिर अगर आपको HCF नहीं निकालने आता है तो 25, 20, 15, 10 जो अंक दिये हुए है इनमें से ऐसा common लेना है इनमें से ऐसा common लेना है इनके powers का जो सभी अंकों को एक साथ divide कर दे maximum number होना चाहिए वो common ठीक है उसके उपर कोई number जो है इनको एक साथ divide नहीं कर पाएगा समझ मैं है तो आप देख सकते हैं 25 को जो है 5 ही divide कर सकता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं HCF इस तरह से निकल के आया 5 ठीक है तो टू टू दी पावर यहाँ पे करेंगे यहाँ पे 5 टू दी पावर 5 लिख सकते हैं यहाँ पे कामा देंगे 3 टू दी पावर 4 के पावर 5 ठीक है 5 to the power 3 के power 5 लिख सकते हैं इसको 5 ग्याते 15 जो है उसको 9 to the power 2 के power 5 ठीक है इस तरह से लिख सकते है तो आज जो है अगर इसको साल करेंगे bracket में जो भी दिया हुआ है तो 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 दूनी 32 यहाँ पर 32 to the power हो जाएं यहाँ यहाँ पर 3 तरह सब्सक्राइब इसको आपको करना है पावर स्को ऐसे लेना है तो उसमें highest common factor लेना है जिससे जो है पावर जो है equal हो जाए तो इसके बाद आप देख सकते हैं इसमें maximum number, minimum number पहले ठीक है इनमें जो है minimum number है 32 दिख रहा है यहाँ पर 32 दिर्वार 5 यानि ये क्या है ये क्या, कौन सा number है ये 2 to the power 25 को ही तो मैंने इतना लिखा था ठीक है, तो ये जो है minimum number हो या और maximum number की बात की जाया तो maximum number हो जाएगा 125 to the power 5 है यहाँ पर यानि 5 के power 15 जो है सबसे बड़ा number है 5 के power 15 जो है सबसे बड़ा यहाँ पर number है, समझ मैं आया तो अगर ये वीडियो आपको समझ मैं आया तो एक like कर दें यहाँ पर चलिए ये next type question की और बढ़ते है यहाँ पर students, अगर आपके exam में कुछ इस तरह से question दे दिया हो यहाँ पर cube root 2 दे दिया हो यहाँ पर यहाँ पर फिर 4 का root दे दिया है 6 ठीक है, यहाँ पर फिर square root दे दिया है यहाँ पर 5 यहाँ फिर से hexa root दे दिया है यहाँ पर 3 ठीक है तो अगर जो है square root होता है जैसे x है तो इसको x to the power 1 by 2 लिखतेते हैं सब्सक्राइब यहाँ पर cube root होता है तो आपको पता होगा yax के power 1 by 3 लिखते हैं 4 होगा यहाँ पर ठीक है तो yax के power 1 by 4 लिख देंगे 5 का root होगा यहाँ पर तो इस तरह से so 1 x to the power 1 upon 5 यह अनका root होगा यहाँ पर ठीक है तो x to the power 1 upon n लिख देंगे सब्सक्राइब तो इस तरह से आपको इसको convert करना है यहाँ पर देखिए 2 के power लिख सकते हैं 1 by 3 6 के power 1 by 4 लिख सकते है उसी तरह से यहाँ पर 5 to the power 1 by 2 हो जाएगा और यहाँ पर 3 के power 1 by 6 तो आपको देखना होगा यहाँ पर 1 by 3, 1 by 4, 1 by 2 और 1 by 6 का आपको HCF लेना है HCF मतलाब मौसा लेना है महत्तम समापवार्थ HCF आपको निकालना है आना चाहिए ठीक है इसमें तो पहले हम जो है HCF इस तरह से अगर rational number है जैसे यहाँ पर 1 by 3 है 1 by 4 है 1 by 2 है ठीक है 1 by 6 है इनका जो है यह क्या है rational number है इनका HCF लेने के लिए पहले हम क्या करते है उपर वालों का क्या लेंगे यहाँ पर HCF लेंगे जो भी हर या denominator है यहाँ पे इनका क्या लेंगे हम LCM लेंगे समझा तो इस तरह से इनका HCF rational number का find out कर लेंगे परिम्य संख्याओं का जो है बटे में जो भी दी हुई संख्याओं इन सब का HCF हम मौसा find out कर लेंगे ठीक है उपर वाली संख्याओं का हम अगर लेंगे यहाँ पे HCF तो 1 है तो 1 ही आएगा नीचे का देखे 3, 4, 2, 6 तो यहाँ पे 12 इसका LCM हो जाएगा 12 इसका नीचे का LCM हो जाएगा आप जो है 3 चों के 12 4 तिया 12, 2, 6 का 12 इस तरह से यहाँ पे 12 LCM हो जाएगा नीचे का सुझा तो HCF HCF इसका निकालेंगे आप जो है इनकी घातों के HCF हो गया यहाँ पे एक बटा 12 अगर आप जो है 2 के पावर 1 अपां 12 कर दें तो यहाँ पे देखिए 1 अपां 3 था 1 अपां 3 था तो यहाँ पे 2 अपां 4 करेंगे तो ही तो वहाँ पे आएगा इतना multiply होके यहाँ पे 2 अपां 1 अपां 3 और यहाँ पे 6 था तो 6 के पावर यहाँ पे 3 कर देंगे 6 अपां 3 कर देंगे और 1 अपां 4 कर देंगे यहाँ पे 1 by 12 कर देंगे तो यहाँ पर फिर आ जाएगे यहाँ पर 1 by 4 उसी तरह से यहाँ पर 5 के पावर यहाँ 6 कर सकते है 1 upon 12 ठीक है उसी तरह से यहाँ पर 3 के पावर 2 कर सकते है 1 upon 12 हो जाएगा समझ मैं है अगर आप जो है ब्रेकट को खोलेंगे तो इतना फिर से आ जाएगा तो मैंने जो है रिवर्स में ले लिया है इसको कावन ठीक है तो यह देखिए HCF हमने 1 by 12 निकाला था उपर HCF इन संख्याओं का HCF मैंने अभी निकाला था और यहाँ पर जो है संख्याय दी हुई है तो इसको सॉल करेंगे तो आजाएगा दो दूनी चार दूनी आट दूनी 16 16 के पावर 1 बटा 12 ठीक है 36 26 26 के पावर 1 बटा 12 ठीक है 15625 के पावर 1 by 2 ठीक है तो यहाँ पर जो है और इसके बाद जो है 3 to the power 2 का हो जाएगा 9 के पावर 1 by 12 9 के पावर 1 by 12 तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे बड़ार नंबर काउंसा है आपे maximum वाला जो हो जाएगा यह दिख रहा है आपको maximum 15625 यानि maximum नंबर यह हो गया maximum नंबर और minimum नंबर जो है 9 to the power 1 by 2 जो है minimum नंबर यह हो जाएगा यह क्या है minimum नंबर समझ मैं तो maximum नंबर हो गया यह वाला यानि 2 अंडर रूड 5 minimum नंबर हो गया 9 to the power 1 by 12 यानि 6 रूड 3 तो यह minimum हो गया 6 रूड 3 में और maximum हो गया 2 रूड 5 यहाँ पर समझ मैं हो तो students अगर यह वीडियो आपको समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें चलिए टाइक 3 की ओर चलते हैं आपके तो टाइक 3 में आपको जो संख्याय दी होई होगी कुछ इस तरह से दिया होगा यहाँ पर अंडर रूड 5 माइनस अंडर रूड 3 कॉमा इस तरह से संख्या दिया होगा ठीक है इसमें max और minimum number find out करना है ठीक है तो मैंने पीछे वीडियो में बताया था अगर यहाँ पे under root m minus under root n हो ठीक है under root m minus under root n हो यहाँ पे दिया हुआ तो हम क्या करते है, उपर और नीचे अंडरूड M प्लस N ठीक है, आपान अंडरूड N से मल्टिप्लाई कर देंगे ठीक है? तो यहाँ पर देखेंगे आप जो है, अंडरूड M माइडस अंडरूड N, जो है उपर हो जाएगा तो यहाँ पर M माइडस N हो जाएगा उपर और नीचे हो जाएगा अंडरूड am plus अंडरूड n तो यहाँ पे अगर आप इसी तरह से इस फार्मेट में रखते हैं तो 5-3 हो जाएगा यहाँ पे 5-3 मतलब 2 बटा लिख सकते हैं इसको अंडरूड 5-3 उसी तरह से जो है अगले वाले को लिख सकते हैं अगर यहाँ पे इस फार्मेट पर रखेंगे आप जो है तो क्या हो जाएगा 7 में से 5 गठेगा 2 बटा अंडरूड 7 प्लस हो जाएगा अंडरूड 5 अगर उसी तरह से जो है टू अपान हो जाएगा 7 फिर यहाँ पे 2 अपान अंडरूड 11 प्लस अंडरूड 9 ठीक है तो आप जो है आपको इसमें कैसे फाइंड आउट करना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है अंस तो है सभी का बराबर उपर वाला जो है बट्टे के उपर वाला अंक जो है सभी का क्या है अंस बराबर ह साव characterized by सबसे चोटी संख्या होगी इस चोटा निमिघ में жुड़ा नम्बर heated neural अब Elaan इसewaला नंबर देखिए यहां पर अंडरूड 11 प्लत शबसे बड़ë बड़े ढेडिनोमिघ में तो यह सबसे चोटी संख्या ऊगई यानिisch यहां जाएगा maximum number हो जाएगा यह क्योंकि जो है देखेंगे इसका सबसे छोटा यहाँ पर denominator है तो यह maximum number हो जाएगा इसका जो है 2 upon में देखेंगे यहाँ पर under root 5 plus under root 3 का जो है यहाँ पर सबसे छोटा denominator है यहाँ पर छोटी-छोटी संख्यायदी होगी तो यह maximum member हो जाएगा समझ मैं आप तो इस तरह से आपको इस तरह की question को solve करना है तो इसी के साथ हम इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं यहीं पे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like करते हैं अपने friends के साथ share करते हैं और हमारे channel को subscribe करते हैं धन्यवाद